अच्छा तुम्हारे भाई का नाम क्या है सचीदानन सर हाँ सचीदानन जिस गुना में कैद है ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ पर कैद हैं करनाटक के हर जेल में ऐसे लोग भरे पड़े हैं अगर आप इसी चुड़ाना चाहते हो तो इसके लिए बहुत सारे प्रोसेस फॉलो से क्यूं बोलते हो मनु तो फिर इसकी बाते सुनके लग रहा था कि सबके रिष्टदारों को बुला कर यहीं पर धरना कर दूं सरकार के पास बहुत पैसा है नब्बे क्या 900 लोगों को जेल में रख सकते हैं पर मैं अपने भाई को जेल में नहीं रहने दूंगा थोड़ा नाम नहीं रहेगा तो फिर गवर्मेंट के साइड से कुछ तो आएगा मेरे जन्म होने से पहले ही जेल गया था मेरा भाई इस साल में 24 साल का हो गया हूं भाई की डबल लाइफ टाइम सजा भी पूरी हो गए तो इस बार क्या प्रॉब्लम है सर वेल आप लोग हो मिनिस्टर साब यहां से निकल जाएंगे तो इसको भी साथ में लेकर आजाती हूं ओके ठीक है जल्दी आओ यह फाइल दे देना आजाओ गुड़ीवनिंग अंकल गुड़ीवनिंग ओहो इस बर पप्पो को भी मिलवाने लाए हो बस पहचान नहीं करवाना चाहता इसे तो पता चले कि दुनिया किस रंग की है तुम्हारी बात से पता चल गया कि काम नहीं होने वाला है भैट जाओ यह रिक्वेस्ट लेटर है अंकल अगर आप एक बार कह देंगे तो मिनिस्टर साब आपकी बात को टालेंगे नहीं वह मेरी उतनी ही सुनता है जितना तुम्ह तुम्हारे भाई के अगेंस्ट है यह तो अन्द्या है सर तुम्हारे भाई को बाहर छोड़ना खातरनाक है द्याट्स दी इंटेलिजेंस रिपोर्ट चली बाई चली एक्सक्यूज मी अब सिर्फ एक ही आदमी तुम्हारी साहिता कर सकता है एड्विन मोजस यह लो इस न गुड मॉर्णिंग साइब सर यह सेंटर से सचिदा नंद के लिए लेटर आया है मुझे ग्राउंड में थोड़ा काम है उसके बाद आके मिलने के लिए कोई ओके सर कि अग्राउंड में ने क्या किया है भाई मुझे क्यों मार रहे हो आखिर मुझे से गल्ती क्या हुई तो तुने कुछ नहीं किया बेटा सुवर कहीं के लुआ समझा है हाई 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 हिदर आ मुझे पाँगा मुझे पाँगा सुवर कहीं के आई तू और मैं हम दोनों यहां पर सजा काटने आए हैं अगर तूने दुबारा इसके उपर हाथ उठाया तो तुछे काट के फेक दूंगा सुवर कहीं के वाट हैपनड सची क्या मैटर चल रहा है आओ इस बार रिहाई के लिस्ट में तुमारा नाम भी है कॉंग्रेचुलेशन्स येलो तुमारे भाई की चिठ्थी मेरे प्यारे भाई इस बार एक good news है आपका releasing order मिनिश्टर ने sign कर दिया है मुझे पूरा यकीन ता भाई कि एक नाएक दिन आपको इंसाफ जरूर मिलेगा और देखिए सिर्फ मैं ही नहीं पूरा घर बहुत खुश है आपके आने की खुशी धूम धाम से मनाई जाएगी बाकी सब मिलकर बात करेंगे इस स्वतंत्रता दिवस मैं जेल के भार आपका वेट करूँगा अपना ख्याल रखिए आपका छोटा भाई मनव फोटो मत खिच्वाँ वर्णा मोहरत निकल जाएगा यो नहीं होटी सच्टानन बेटा मेरे जमाने के सारे लोग तो परलोग जाचुके हैं नहींतों किसी दोस्त की पोती से तेpower लिएång आप क्यों मेरे पोते की शादी कराना चाहते हो अभी तो यह अपनी नई मा की आने की खुशी में है पापा आप मेक अप नहीं करवाएंगे क्या नहीं बेटा तूने जो मेरा गेट अप बनाए वही काफी है एक डोर से वाद के रखा है भाई मेरे तूने ही हम सब को हाँ बारश ये प्यार की बारश यो हम पे है भूलेंगे कैसे उसको आके फिर मिल जा हमको तेरी यादे अनुमोल बाते अनुमोल सुनना चाहों फिर भगबोल खाब हमने जो संग तेरे देखी भाईया खाब वह पूरे करो बहुत हुआ ये चिर्ठी का नाता आ रहे हो वापस ये वादा करो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो सोने के तार का पेंज राए चमक इसकी तुम ही तो मौसम ऐसे ही बदलता रहेगा जान लो ओ जान लो जुम उठा दिन मेरा संग तेरे जिने का बदला धंग मेरे पास बुलाती है कोई मिठी दुन ये सुंत लो हां सुंत लो छटा अंदेरा है खुशियों का पहरा है तुम रोग चला में आता है धड़का है दिल नजर ना लग जाए धड़कने दिल किस्व जोड़ो चला दर्ण विष्णू चोड़ो चला जा रहे हो जोड़ो चला इसको ये मेरा बेटा तू कौन होती मुझा रपने वाली था जोड़ो मुझे ओड़। म객 project यह इतना मार खा रहा है फिर रो क्यों नहीं रहा है तुक्छ समझ में यह डर इने मलम लगाए उगा पर शीरई लगल लगनी रहा है यह ये मार इसके लिए कुछ नहीं है अपनी माद के पहले पती कि दियाना है तो फिर खड़ा क्यों है यह चुपकर इसकी धाली में और खाना डाल दे नेता मत बन क्या भाई मैंने सुना कि तुमने किसरी ख़ून किया है कि और का गुणा अपने सर पे ले लिया है ना नहीं मैंने क्षोन किया है वाह हा तुही सबसे त्यारस है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहू दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग रहो तो भी सबसे प्यारा है मेरा दोलारा है रूप दोला कुछ तो पो हो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग रहो खान और घनी को वाडन पकड कर ले गया है मैं माल लेता हूं सब कुछ मैंने किया है इतना दुष्ट है तेरी तरी हिर्मत तेरे गाम के दीच में आता है हाँ कर देदक apple के दो गिच्डाल खुछ सब मिम ती, क्यान्सला प्रयूश करणोंस कर दिया। उन रखएम खमिए शच्छिट थो सिर्म पयार सिर्मोंस को जर्ट स्च्छिड नम्त फूगाहिए। असक्षोत में नहिए प्रवाक्सूम सचीदा नंदन प्राइब अड़ झाल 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 कि अंधेरे में क्या किता पड़ रहा है लाइड नहीं चालू कर सकता अंधेरा का भुवा पता ही नहीं चला अरे सची दानन को अंधेरे में भी दिखाई देता है केरी ओन हम प्योच्य करते हैं मेरा भाई कितना सुन्दर है कैसे कोई इतने दिन तक इसे जेल में बंद रख सकता है आओ अरे आपको बता है पावर शो और प्रिजन ब्रेक जैसी अमेरिकन टीवी सीरीज है उसमें जो स्टोरी चलती है वो बिल्कुल आपके जिन्दगी की स्टोरी से मैच करती है अगर इस बार भी आपको नहीं छोड़ते ना तो मैं भी वैसा ही कुछ करता आईए बैठिये मैंने आपसे कहा था ना आप जब भी घर वापस आएंगे आपका धूमधाम से स्वागत करेंगे आपके आने के बाद ही विश्णुबाई शादी करेंगे लड़की भी उनके अब आप आगए हैं तो सादी भी हो जाएगी सची भाई है या परेकर । कि अगर हाइए जब दो कि अ गर इस ने तो पहले ही बोला था बाइपनको देखते आपके पैचान रेंगे हैसे नहीं पेचानते हम तिनों साथ आये ना इसलिए पैचानने यह क्या बग रहा है हम क्या हमेशा साथ में रहते हैं हम तीनों बच्पन से साथ में इसमें नया क्या है मनु यह है परिकर खान गनी हम सब लोग एक साथ बाल सुधार क्रह में थे मेरा चोटा भाई मनु यहां मुझे लेने के लिए आया है सच्छी भाई एक मिनिट हाँ अभी आए अभी क्या आप अपने घर रहने के लिए जाएंगे और कहां जाओंगा मैं सच्छी भाई अपन के वास्ते एक काम आया है कहां पर बैंगलोर में मांजे आपन के लिए बहुत अच्छा ओफर आया भाई मंबाई का कोई ड्रग डीलर है नाम है एडविन मोझेस बैंगलोर में ड्रग की डीलिंग वही करता है करोडों का दंदा है अपना भी फाइदा होगा फिफ्टी फिफ्टी मैं अभी अभी तो बाहर निकलाओ तुम सम मिलकर मुझे दुबारा अंदर भिजना चाहते हो ज्यादा दिन की बात नहीं है थोड़ा पैसा कमाने के बाद आपन धंदा छोड़ देंगे हां पैसा अपन किसी दूसरे देश में इन्वेस्ट कर देंगे फिर वहीं सेट हो जाएंगे हां जैसे विजे मालिया चोक्सी न बिना ठीक से सोचे समझे गलत रास्ता मत चुल लेना मैं कॉल करूंगा हेलो वो मना करके निकल गया लेकिन उसे कैसे रास्ते पे लाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूं comprendre भैया प्रवस्यद भैया यह मुझे दो कर दो कि अवो चलो कि अवो चलो कि अवो कि अवो चलो कि कैसे भाईया विष्णू कि अवो कि अवो खो कि अवो कि कर अव़ मेडनला मेडनल सुपा है कि अ है पूपके अनलेश्र थो कि मनि अवो हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशे अर दिल की बगियां में डर की नहीं है मेरे आसपास रहना ओ सुले मेरी मैना ओ तेरे देना सुनी सुनी मेरी है मुडे तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आओ खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काहिक को करता है बाते योगी मोर मैं तेरी तुँ मेरा चारो और हिशा हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशे अर दिल की बगियां में डर की नहीं है अइसे ना इत्रा हो खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को ना दड़ पाओ अइसे ना इत्रा हो खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को ना दड़ पाओ जा इन होटों पे अटकी कब से ना सर मेरी आजारे पास आजा कर देना कोही जतन तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आओं खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काहे को करता है पात यूही मोर मैं तेरी तु मेरा चारो और हिशा इन आखों की भाश्या ये आखे ही समझें तरस्ती निगाहे बस तुझको ही ढूडे इन आखों की भाश्या ये आखे ही समझें तरस्ती निगाहे बस तुझको ही ढूडे आँ दीवाने हैं तेरे सदियों से हम तेरे आजारे हां कहते मिलके रहेंगे सजन तुझे देखे बिना दिल लगता ही नहीं सब कुछ है यहीं बस तेरी कमी एक पल भी जाती है जो तु कहीं हो दिल धड़के है जोरों से करता है शोर भाई आप यह आराम केजिए मैं महमानों को छोड़के आता हूं भाई यहां कहां चले गए सची भाई क्या हुआ भाई कमरे में नहीं है क्या मैं कमरे में खुझ छोड़के आया था पतानी कहां चले गए यहां क्या बोल रहे है मामजी भाईया दिखने ही रहा है अभी तो बेचारा आया है सोने दो कल मिल ले ना क्या बोल रहे हैं यहां पता भी यह और इसकी पर इसवक्त अपने कमरे में नहीं है चलाजा अगर वह ऐसा है तो एक दूंए स्कुझ नजह मनु हां अंदर से कोई आवाज आ रही है यहां सो रहे हैं भया मैं हूं मनु मनु भया यह क्या भाई यह भी कोई सोनी के जगा है वहां लेटकर मैं सो नहीं बारा था मेरे आदत नहीं रही न अच्छा भाई यह उठिये थेंक्यू फो कमिंग डॉक्टर हालो डॉक्टर सुधाकर रेड़ी हालो और यह इनकी वाई नमस्ते यह मेरी दीदी पलग सक नमस्ते हैं यह मे kupने प्रे। दो है reached the參vo marker descans और लॉक्टर मेरे भाईज यह मिरी दी इंपते अपलग संधान। और निमज्वरिवां सरे देटक्रभर्राने इ Пप्याल में क्या ओ सॉरी शादी में आया होंगे मैं भी शादी में आया हूँ ठीक है फिर मैं चलता हूँ ओके बड़े भाईया क्यारी ओन मैं इन्हें सब्धालते हुआ यह इसा क्यों बोल रहे थे वह क्या है ना भाई कुछ दिन से बाहर रह रह थे इसी वज़ा से है अब आप रेडी होए या नहीं हां अब है है आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है अंदर बहुत गर्मी हो रही जूट बोल रहा है एसी वाले रूम में फिर तुबहरा एसी खराब हो गया होगा है भाई आप लोग जाओ मैं कुछ देर बाद आ जाओंगा साथ में क्या प्रोब्लम है भीड कम हो जाएगी तो अरम से आजाओंगा अब यह क्या बक्वास कर रहा है भीड कम होगी तो क्या कच्छर साब करने आएगा भाईया यह भीड देखके आप इतनी टेंशन में क्यों है ऐसी चुपकर रहेंगे तो डर कभी भी दूर नहीं हो यह लड़की का बाप है प्रताप यहां का डीजीपी है यार वेलकम सर प्लीज कम बोहन जी विष्णु का फादर नाइस मीटिंग यू सर दिस इस माई सन सचिदनवाई और ही इस माई अंकल विजय कुमार है यह प्लीज कम यह भाईया सलूट क्यों मा रहे हो पोलीस ओफि जए बादेश्च नेका जेल में सिखाया जाता है वे यह कोई जेल नहीं और तु कोई मुझरिम नहीं अर तु कोई मुझाल नहीं अर विष्णू नहीं आ रहे है नाइस जमिटिंग यू तो अ दिस इसमाई सचिदन है यह पिता जी है एक गिलास पानी पीलू आपकी परम कि अलो सर एक गिलास पानी पी सकते हैं ओके सर पानी पीने के लिए भी दूसरों से टेस्ट करवा के पीते कितना इतना प्हालतू का नाटा के एक मिनिट पीना है सर मुझे गिलास पानी पिना है सर मेरे को सर बोल रहे है यह लगता है अच्छे दिन आ गए यह लो सर पीलो ला एक गिलास और चाहिए आप लीजिया लीजिया रहिए ब्लग पानी के पुछता है क्या प्यास नहीं पुछ रही है चल रखने चे आई शर पिता जी मुझे अभी किया भी लगु शंका के लिए जाना होगा कबसे पानी पी रहा है तो निकालना ही पड़ेगा उदर सामने टॉलेट है जा जल्दी यह जेल से आने के बाद हर काम के लिए पर्मीशन मांगता है हाँ जेल ने तो इसे बिगाड के रख दिया है हुनों पूल मैं जाओ जाओ एए जाओ ना अब मैं जा रहागे जाना तुमता निखाल के आशिरवात्तु दो आशिरवात्तु दो चलते हैं सर विष्णू लगता है तुमारे भाया पुलिस में है पुलिस में तो नहीं है लेकिन पुलिस वारों से बहुती अच्छी जमती है उनकी ऐसा कह सकती हो हाँ कैसे है ठीक हुम एक मिनठा अहां बेटी बोलो पापा मैंने उस ओफिसर को देखा पूरा हौल तो ओफिसर से भरा बड़ा है तुम कि इस ओफिसर की बात कर रही हो बेटी अरे जिसने मुझे पहले बचाया था वो कमांडो ग्रूप वाला ओफिसर उसे तुमने कहां पर देखा यही पर वो विष्णू का बड़ा भाई है साची अरे कहां रही थी तुम इदर आओ सची कि यह आवाज कहां से आ रही है गराज में से आवाज आ रही है सर सर लगता है गैरेज में कोई है शटर का ताला तोड़के अंदर गया है चाभी तो मेरे पास है और यहां प्रवाज और यहां से सुनिए लगता है वह सेफ तोड़ रहा है अरे बाहर कौन साफ पड़ा और से कोई सेफ लेकर आया होगा ना सर क्या मतलब मैंने इंग्लिस पिच्छर में इसा बहुत देखा है सर साब लगता है कोई कार्चोर है है अगर कार्चोर होता तो कोई और कार चुरा था बंदकर से क्या कर रहा है इसे पता नहीं होगा ना बहार निकल कि न उसको एक रैप्टम मारते ना वहां है नीचे संभाल कि यहां उसके हाथ में हतोड़ा है शायद चल बहार निकल भाईया आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं मैंने सोचा थोड़ा कारी ठीक कर देता हूं अब अंधेरे में कौन कार बनाता है बेटा नीचे जाते वक्त तो जाला था अंधेरा का भुहा पता ही नहीं चला ठीक है मैं समझ गया चलो अब यहां से मैंने सोचा कि कार मन्नु ले जाओ इसे कम लेब चलो भाईया यह यह अब इस पैनर पहले भी मिल चुकी हूं मैंने तुम्हें पहले बताया था ना जब मैं उटी में पढ़ती थी एक टेरिस ग्रूप में मुझे अगवा कर लिया था तो फिर एक कमांडो आपरेशन में पुलिस ने मुझे बचाया था उस कमांडो ग्रूप में सची धनन भी थे ऐसा तो होई नहीं सकता लगता है जो जलो पिछा नहीं तोड़नी चाहिए जो पहले आया वो पहले खायेगा जो बाद में आया वो पिछे खड़ा रहेगा चलो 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 अशोक क्या बात है ना यह लोग बाहर जाके पढ़के आते ना वहां पर उच नीच बिल्कुल नहीं देखी जाती इसलिए लोग बाहर जाते हैं सोशिलिजम हाई है आपन पता नहीं यह सोशिलिजम कब सीखेंगे यहां प्लाइन में क्यों खड़े हो अहां गर शच्बाद अर्म इन चलो क्या हुआ च्भुख आप नौक्रों के साथ लाइं लगा के क्यों खा रहे है यहां बैठिए आ है अप अओ मूर्निंग भाई-इअ खाल ब दसेल अथ मूर्निंग गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग क्या भाईया आप सकूल के स्टुडेंट भुड़ रही हो घृँ गुडिमोर और मॉर्निंग बո्रहे हो कि ना मुल्यों के किसी को गुड मॉर्निंग मत कहना ticket भाईया रात भर वंदना मुझसे एक बात पर लड़ती रही जरा वो दे न इसका ये कहना है कि आपने किसी टेरिरिस्ट मिशन पर इसकी जान बचाई है मुझे बचाने के लिए तो मन्नु आया मैं किसी को कैसे बचा सकता हूँ वे तो क्या हुआ भाईया क्या हुआ भाईया मेरा हो क्या है ऐसे अचानक क्यों उट गए वंदना ये सब क्या चल रहा है ये चूट कैसे लगी जानते हो मुझे बचाते वक्ते ने लगी थी क्यों भाईया मैं जूट बोल रहे हूं इन्हें बता दो ये जूट नहीं बोल रहे हूं वो मैं ही था मुझे अंधेरे में दिखाई देता है ये बात जेलर को पता लग गई थी इसलिए वो हर दिन मेरा इस्तेमाल करने लग गया हर रात को वो लोग कही न खहीं मुझे ट्रेनिंग पे ले जाया करते थे मेरे साथ ट्रेनिंग में बहुत सारे कैदी थे और बहुत सारे कटिन मिशन्स पर हम लोग साथ में गए उन्ही सब कटिन मिशन्स की तरह वो मिशन भी था अंदर सभी के पास हत्यार थे लेकिन मैं नहीं था ऐसे होता था वो आपरेशन झाल झालुड़ बहुड़ वो मिशन्स प्राइब को अ सबक्शनर मुशनन रखे लाएब लेकिन मिशनर प्राइब लेकिन में पहागो प्रॉड़ लेकिन प्राइब कैंट आप लेकिन मिशन वावाब पुदरोगी करें औहम में कर दो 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 कर लाध। या या जा बते अते हैं याल इपनरे दोड़ती और एमॉब और्य हुआका डिन films तेया हुआत कि अ कई बार मिशन से काफी लोग जिन्दा वापस नहीं आपाते थे जेलर लिख देता था कि वो लोग फरार हो गये फिर किसी की लाज ढूंड के उन्हें हम लोगों का नाम देता था ऐसा ही खेल जेल के अंदर बहुत दिनों तक चलता रहा कोई नहीं पूछता था वैसे भी मुझरिमों की बाहर समाज में जरूरत भी क्या है इसलिए कोई ध्यान भी नहीं देता था ऐसे ही मेरे कितने साल इसी तरीके से बीट गए ट्रेनिंग लेते रहते हैं आदत सी हो गई स्कांटर्स इतने दिनों तक इस काम के लिए अंदर रखे थे भाईया को बोल रहा था इंटेलिजेंस रिपोर्ट इन सब की तुर देखो भाभी आइं सो सॉरी यह डेविल्स डिटी डेविल्स इंक्लुदिंग यह डाद इंक्लुदिंग आपको इस बात को मामुली नहीं समझना चाहिए सर इस ग्राफ्ट को एक वार्निंग समझी है एडविन मोजिस की तरफ से एडविन मोजिस मेभी उसके किये हुए हर एक क्राइम स्पॉट पर ऐसे ही निशान पाए जाते हैं सर सॉरी विदान्ता सिट डाउन हां बोले पेटी पापा जेल में आप लोग कैदियों को मरने के लिए मिशन पर भेज़ते हैं क्या आखिर तुम्हें ऐसी बगवास बाते कहां से सुन लेती हो विदान्ता मैंने तुमसे कहा था वो आदमी ठीक नहीं है सॉरी सर आखिर कौन है ये और कौन होगा सची दाधन ओ सर के सनी लॉक अ बिग ब्रदर मैंने उसकी पूरी कुंडली निका लिया सर बहुत ही ओबीडियंट है वेल बिहेवड जेल में इतने सालों में कोई कंप्लेन भी नहीं आई इन फैक्ट ही जितने भी कमांडों है सर उसकी स्किल उनसे बेटर है हमारे बहुत सारे risky operations में उसकी मदद ली गई है that's why पूरी सजा हो जाने के बावजूद उससे release नहीं किया गया सर और फिर उसके younger brother ने higher influence लगा है इसलिए उससे छोड़ना पड़ा वो बात तो ठीक है अगर उसने ये बाते बाहर बता दी तो डिपार्टमेंट की image का क्या होगा वो बाहर नहीं बताएगा सर फिर वंदना को कैसे पता चला वो तो I don't know सर वैसे उसने आपकी बेटी को बचाया भी है इसलिए शायद आपकी बेटी उसे भूल नहीं पाई हो with your permission सर I'll talk to him मैं आपको जुबान देता हूँ कि वो कोई भी information leak नहीं करेगा Good morning sir Morning बैठो ने ने मैं खड़ाई ठीक हो हमारी बात मानने के लिए तुम जेल में थोड़ी न बंदो बैट जो मुंबई से यहां आके मुझे तीन साल हो गए इसके पहले मैं दिल्ली में था वहाँ एंकाउंटर में कुछ टूरिस्ट क्रिमिनल्स को मारने की वज़ा से मैं निताओं की नजर में आ गया था तो बस दे ट्रांसफर्ड मी What would you like to have sir? ड्रग माफिया को फिनिश करने के लिए मुझे यहां पोस्ट किया गया है तीन साल में मुझे पूरे शहर को क्लीन करना है ड्रग ट्राफिकिंग में आज तक मैंने किसी को अरेस्ट नहीं किया और जेल में भी नहीं बेज़ा एंकाउंटर में सब को मार डाना इसी को लेकर हर डिपार्टमेंट में मेरे खिलाफ बहुत सारी कंप्लेंस चल रही है बढ़ा जस्ट डूंट केर नाउ मैं प्रॉब्लम इस सम्थिंग एल्स ड्रग माफिया स्ट्रॉंगली वापस आ गए है और इन्हें जो कंट्रोल करता है वो है एक एडविन मोजस उसको आज तक किसी ने नहीं दिखा और उसके लिए काम करने वाले गुंडे, क्रिमिनल्स जस्ट नॉमल पीपल उन्हें ट्रैप करके अपना काम निकालता है जब वो पकड़े जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि वो ड्रक्स का दंदा कर रहे थे तुम सोच रहे होगे कि ये सब मैं सचिदानंद को क्यों बता रहा हूँ विकाज एडविन मोजस को खत्म करने के लिए मुझे सचिदानंद के हेल्प की जरूरत है कुछ दिन पहले एडविन मोजस का एक कंटेनर में सो गया उसमें ड्रक्स भरा हुआ है ये काम किस ने किया ये जानने के लिए उसने क्रिमिनल्स बुलाए है सारे के सारे ट्रेंट क्रिमिनल्स हैं इसी लिए हमें तुम्हारी हल्प चाहिए 24 साल तुमने जेल में बिताए हैं सची दान्द इस सिटी में जितने भी क्रिमिनल्स हैं उन्हें अच्छी तरह जानते होगे तुम्हारे कनेक्शन्स को यूज करके शेहर में कौन उसके लिए काम करता है ये जानना आसान होगा जेल में रहते हुए भी तुमने डिपार्टमेंट की बहुत मदद की है इसलिए तुमसे पूछ रहा हूँ सर आपने जैसे पहले कहा अभी मैं जेल में तो नहीं हो न तो पोलिस की बात क्यों मानू भला अभी तक मैंने अपनी सारी जन्दगी जेल में बिताई है और उस जन्दगी के बारे में अभी याद भी नहीं करना चाहता आगे की जिन्दगी अपने परिवार के साथ बिताना चाहता हूँ सर महर्बानी करके मुझे दुबारा इस काम के लिए मत बुलाइए और ये काम मेरा तो है यह नहीं ओके ओके मैंने तो बस रिक्वेस्ट किया था इस बात को यहीं भूल जाओ सचिदानंद सर सचिदानंद सर जिस मामले को याद नहीं करना चाते हो उसे अपनी जुबान पर कभी मत लाना जेल में तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ ये बाहर किसी को मत बताना क्योंकि अगर बताओगे तो पुलिस तुम्हें जेल में फिर से डाल देगी और फिर तुम बाहर की दुनिया कभी नहीं देख पाओगे जानता हो सर यह आजिए, यह रोगनावार के विए, बंगलूर जेल बंढ़ करिमनल्स की लिए बपेशलु की तो, यह रचिदानन्त को मिलने के लिए लिए हुआ, यह आपका चोड़ा भाई है ना मनू नाइ, नाइसे नाइसे उप्टियू यूज़ आइ यूज़ आइसे आइ ओके जाओ तेरे इन जूतों पे पेंट कैसे लगा? पता नहीं लग गया होगा, आप भी कहां खहां ध्यान देते हैं उस पर मैं ध्यान नहीं दे रहा हूँ वो पुलिस वाला दे रहा था आप मैंने देख लिया देख लिया आप देख लो अरे नहीं नहीं मैंसे देखने नहीं हो आप अकेले थे ना तो सोचा थोड़ा बात करेंगे इसमें क्या है मेरे लिए जैसे ऑपरेशन किया गया था और कहा कहा पुलिस आपको ले गई थी कौन पुलीस मुझे अभी कुछ याद नहीं है पिताजी मुझे ढूंड रहे हो के चलना केदियों के साथ जो मिस्यूज होता है उसकी खिलाफ हम केस फाइल करेंगे सब लोग एक ही रट क्यूं लगाए हुए मैं कैदी थोड़ी दा हूं ये तो कैदियों की भलाई के लिए है ना भाया मैंने मनु से भी बात की इस बारे में उसकी भी यही राय है दो मिनट करेंगा मैं वेट करूंगी सुनो मैं बाहर जा रही हूं तुम भी चलोगी नहीं मुझे बड़े भाहिया से थोड़ी डीटेल्स कलेक्ट करने हैं आप जाए बाई बाई अरे भाया यहां पर पैदल कहां जा रहे है हलो मैं बस पास में जा रहा था आप यहीं रुकिये मैं कार पार करके आती हूं हाँ हाँ मैं यहीं वेट करता हूं करता हूं हाँ क्या बखवास सीड़ी बनाया है हर जगे पे होल होल ही ही है दिल करता है इसे तूढ़ ही दूढ़ करते हैं हरे सर यहां पर है और यह तो नुम झारी कर रहे है जल्ती हो गए यहां पता जल्ड के तू आ रजनी हम रोड पर खड़े होकर बात कर रहे थे मैडम साप तो उपर तपस्या कर रहे हैं कौन सची सर हाँ उपर वो भयंकर तपस्या में लीन है मैडम आप देख लो चलो इस घर में क्या चल रहा है पता ही नहीं चल रहा है मैडम जब मैं आया था तब सर तो यहीं पर बैठे थे तो फिर कहां है मैं क्या जानू कहां चली गए उनको तो यहीं पिछोड कर गया था इधर देखो बड़े साफ वहां नीचे बॉक्सिंग कर रहे हैं चलो आजाओ क्या रहा है आओ देखो है मैंने अभी उन्हें बॉक्सिंग करते देखा अचले कहां चले गए रुको मैं देखता हूं यहां तो नहीं गए यह सब क्या ब अरे क्यों दिमाग लगा रहा है पूछ लेते हैं ना सची सर सची सर आप सच में अंदर नहीं है ना सब लोग एक साथ खड़े हो गर यहां क्या कर रहे हो आखर चल कह रहा है विश्नु भाया बड़े भाया मेरे सामने टॉयलेट में गए वन्नादी बोल रही है कि रोट प क्या बात है सब लोग यहां कि तू कितने देर से बातरूम में था थोड़ी देर तो हुआ तो फिर यह बता वंदना क्यों कह रही थी कि तूने उससे रोड पे बात किया हां सचा है मैंने बात किया आप फिर टेर्स पर तबस्या करने वाला हां मही था और जो बॉक्सिंग कर रहा था हां वो भी वो भी मही था भाईया क्या चल रहा था नीचे अब मैं अकेले रहने के लिए घर को जेल तो इतनी मेहनत करके तो हमने आपको जेल से बाहर निकलवाया है ऐसा सब क्यूं सोच रहे हो हम सब आपके लिए बहुत परेशान हैं भाईया मैं खुद बहुत परेशान हूं अब मैं ठीक नहीं हो सकता मुझे कुछ ऐसे ही जीना होगा किसी का कहा मानना ही मेरी आदत हो गई है मेरी अपनी कोई मर्जी नहीं चाहता हूं कि मुझे कोई कुछ कहे 24 साल पहले जैसे गया था अब मेरे लिए दुनिया बिल्कुल वैसी नहीं रही सब कुछ बदला बदला नजर आता है कैसे किसी से बात करना है कैसे बरताव करना है कुछ समझी नहीं आता इस बात को लेकर क्या किसी ने आपसे कुछ कहा सुनो जेल में जो कुछ भी हुआ है वाहर किसी को नहीं बताना है ये बात मुझे वेदानता ने कही है लेकिन यहाँ पर तो सब वही जानना चाहते हैं मैं आपकी बात समझ यह है आप एक काम करिए आप भी ये सिटी छोड़ दीजिए और हमारे साथ चलके बैंगलोर सिटी में रहिए पिदा जी और भाई से मैं बात कर लूँगा वैसे भी मैं और रजनी कल बैंगलोर वापस जाने ही वाले हैं वहाँ पहुचते ही घर का बं बैंगलोर पहुचते ही मैं घर का इंदिजाम कर दूँगा और दो दिन के अंदर अंदर सब कुछ सेट करके मैं आपको लेने आऊँगा ठीक है न बाबा येस तुम जहां भी रो हमेशा खुश रहो बेटा मेरे लिए इतना ही काफी है अच्छा मैंने ये फोन खास आपके बाए पिता जी बाए विटा समल के जाना वदना दी टेक है बाए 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 भाए भाए भाय या बाए बाए भाए बाए आप हो आप है अबारे और आप जैसे मालिक को पाना तो बहुत मुश्किल है आपको देखकर लोगों को सीखना चाहिए आप जैसे अगर सब लोग हो जाए तो दुनिया कितनी सुन्दर हो जाएगी देखो तुभारा फोन बज रहा है है फोन हाँ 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 हेलो हाँ क्या बात है सर यह आपका फोन है हाँ मेरा फोन हाँ मन्हों ने किया है हलो भाइया हाँ आप फोन उठाने में इतना टाइम लगाओगे तो बहुत देर हो जाएगी फोन मेरे लिए बजरा पता ही नहीं चला बैंगलोर पहुंच गया नहीं भाइया सिटी के बॉर्डर पर ही हूं आदे घंटे में पहुंच जाऊंगा पेट्रोल पंपे हूं जर्फ होल्ड करना हां हां है है फोल टैंक हां भाइया आम पेट्रोल भरा रहे हैं जली जो उतार मनु यह लोग हमारा वीडियो बना रहे है मनु क्या हुआ क्या बात है कुछ नहीं भाईया मैं बात में फोन करता हूं मैं रहुत बैल मैं विलकास सभाईय। करें रहे है कि रहाना है यह गुए रहार रहा है हुआ रहार बोकदी खार्डनी जाए फसक्रिक है मिरें खुछ इंछा सक्षाइव मनु था मुच्छ सक्षाइब क्या हुआ भाहिया विष्णु अभी मनु का फोन आया था पैट्रोल पंप उसे कोई परिशान कर रहा था थोड़ी सी बात करके फिर काट दिया फिर जब मैंने फोन किया तो उसका फोन आफ आ रहा है लगी नहीं रहा है आप इतना टेंशन की लिए रहे हो फोन में तो यह तरश खत्म हो जाता है पोन आफ हो जाता है अरे सुनो यहां यह बात नहीं है यह राज़ीन को फुन लोगा हम बेल तो बज रही थी पर किसीने सुच आफ कर दिया यही मुझे भी लग रहा है वहां कोई प्रॉब्लम हो गई है हमें खुछ जाकर देखना चाहिए कहां जाकर ढूंडेंगे भाईया वह पेट्रोल वर्म शहर से आदे गंटे की दूरी पर है बस हमें तुरन जाना चाहिए चले तुम्हें काम करो पापा को फून करके बता दो हां हां है पापा पापा मन्नु और रजनी कार से बैंगलोर के लिए निकले थे लगता है रास्ते में उनके साथ कुछ हुआ है कि अब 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 हम डरने क्यों कोई बात नहीं है हम आइए होश आने के बाद ही पता चलेगा कि रजनी के साथ क्या हुआ था और कौन लोग मन्नु को आगवा करके अपने साथ ले गए ओ ये इन्हेलिंग डिवाइस मन्नु यूज करता है या रजनी मन्नु यूज करता है उसको विजिंग की बीमारी है जब वो मेडिसिन डालके इन्हेल करता है तभी वो सांस ले पाता है विच मेडिसिन इस यूजिंग इनिट इट्स अस्तलिन राटो कैप्स ओ स्पॉर्ट से मिला है अटाइक के टाइम शाद गिर गया होगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अलो कौन है परिकर कौन सची दानन बोल रहा हूं सची भाई अरे गनी सची भाई सची भाई क्या हो आधी रात को फोन किया तुम लो कहां हो अभी तुम सब की जरूरत है यह किस ने किया कोई आडिया नहीं लग रहा है मेरे को लगता है मनु के किसी दुश्मन ने किया होगा अगर कोई उसका दुश्मन होता तो रजनी का यह हाल करके मनु को इस तरीके से उठा कर नहीं ले जाता ऐसी बात नहीं है मनु की जिन्दगी उसके लिए कीमती ऐसे लिए उठा कर ले गया वरना उसे खत्म कर दिया होता ये दोने चीज़े मुझे विश्नु से मिली हैं इस इनहिलर के बना मनु एक दिन में नहीं रह सकता तो जिसने भी उसे उठाया है उसे ये चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी इस शेहर में रात में कितनी मेडिकल शॉप्स खुली रहती है पता चल सकता है क्या मैं आभी तुरंट पता करता हूं मेडिकल शॉप से इस इनहिलर के साथ इस दवाई को किसने खरीदा पता करूं ये तो हो जाएगा सची भाई लाओ मुझे दो अझित आपरिकार इसे मैं अपने गृूब में शेयर करता हूँ तु भी अपने गरूब में फैलादे सबको काम पे लगा दे कि है कि हलो किया वे इतनी रात को सुनो मत्तु भाई गनि ने गुरूप में फोटो डाली है इसे तुम भी अपने गुरूप में शेर कर दो हां रात में जितने मेडिकल शॉप खुलते हैं उन्स सब पर अपने लोगों को नज़ा रखने को बोलो हां फोटो में जो दवाई य क्या है वो मैं मिलके बताऊंगा ओके है कि सच्छी भाई टेंशन मतलो यह सब हम पर छोड़ दो शेहर में हमारे बहुत सारे लड़के पूरी राद भर वो सारे मिडगल शौपर अपनी नजार रखेंगे क्या है रिबॉले सर एक रिबॉले सर एक रिबॉले सर एक रिबॉले सर एक आस्टेलिन रोड़काप्स कितना थीन सब्सक्राइब मुद्टू का फोन है मुद्टू भाई बोलो हलो सुनो एक ही मेडिकल शौप से दोनो चीजें एक ही आदमी खरीदा पर मेरे आदमी के वहां पहुचने से पहले वह गोंचु निकल गया सिसी टीवी कैमरे से आदमी मिला है अभी तेरे को बेजा है इंदीरा नगर कोलनी में तेरा नंबर खोली में रहता है नाम है प्रिंस इसके फोन के वीडियो चेक करो कि यह दवाई किसके लिए खड़ी थी यह मैं अपने लिए ले रहा था और दस्वर किसी मनु को नहीं जानता सची भाई प्रोल यह देखो जोर जान पर फुरता मनु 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 आँ रहा अगो रहा रहा जाए शृटप रिष! शृटप रिष! रहल है! रहल है! कर दो कर दो कर दो जुड़ता कर दो जुड़ता कर दो अजा शबता से जए अज़ता है सची मही बस खरो सची मही अगर यह मर गया तो मनु का पता कौन बताएगा भाई अब नल्ले अब भी नहीं बताए तो कहीं का नहीं रहेगा बांकेगा यह और मार खाएगा अब फêu बताएगा वचER लगएगा रभाई-" Adam कि अखिए वाथ कि अखिए अखिए जाता है हुआ है! हुआ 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 हुआ! युझ झाल नुझ को झालो कर दो ही कि अगये कि ऊपर जो प्पर autom तंग प्पर रादा नुझ प्रादा नुझ कि अ कि अ औब ऑज़ जब जब अट जड़ा है अज़ जड़ा है य्ज़ कैं पर दो भर नचर है अज़ अज़ को करादा कि अज़ मैंने कब सोचा था मेरी जिंदगी यूँ पदल जाएगी सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाकों ने सब कुछ पदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरे चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहले जैसा नहीं होगा अगली बार जब आप सिग्रेट या बीड़ी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिग्रेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा तम बाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए एक अट शून्या या एक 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 दो तीन पांच हे पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे शून्या एक एक दो दो नौ शून्या एक साट शून्या एक पर मनु कहां है मुझे काम मिला था मैंने बस अपना काम किया इससे ज्यादा मुझे नहीं पता अब तेरी तो जोड बोला डुकर मनु कापर है परिकर को यह ऐसे नहीं बोलेगा यह कैसे बोलेगा मैं जानता हूं गनी खान को भून लगाओ हालो खान हां बोल गनी आठ डिसुजा की बेटी अल्टीशा तो मेरे साथ ही है अल्टीशा नहीं लिटीशा ओ लिटीशा तुम्हारे डैडी लाइन पर हैं ज़रा है बोल दो हाई डैडी बेटी तुम्हे और आइसक्रीम चाहिए एक और इसकी लड़की भीज के जैसी चाला जल्दी बता, बहुत देर हो गया इसके साथ कहां फैकना है और फांच चैन बना की रखो इसकी तो प्लीश सेर मेरे बेटी को कुछ करिए मैं बताता हूं शट्टी साब के कहने पे हमने आपके भाई को मारा बाद में आपके भाई को शट्टी साब को सौब दिया अब उन्होंने क्या किया होगा मुझे नहीं पता यह है शेटी यह है इसकी फैमिली और यह इसकी बीटी आरिया शेटी गुद्मानिंग सर एक पुलिस वाल आपका इंतिजार कर रहा है यह शेटी अपने आप में सरकार है सरकार हो या पुलिस हो इसका नाम सुनते ही गुंड़े भी पीछे अट जाते शेटी से कोई भी नहीं टक रहा था यस मिस्टर आफिसर आज कल ड्रक्स वालों को छोड़कर मेरा पीछा कर रहे हो इसका कारण भी तो आप ही है क्यों जूट बोलनो डी जीपी प्रताब के रेलेटिव लड़के और लड़की पर आपने कल अटाइक कर वाया उसके बाद उसे किड़नाप कर लिया इन सब की ब बड़ा आदमी क्यों नहों लेकिन मुझे मेरा भाई वापस चाहिए पुलिस डिपार्टमेंट से अगर आपको कोई टेप देता है तो हर पुलिस वाले को आपने नौकर समझ लिया है किस चीज की गर्मी है आपको पता है मुझे मेरे आदमी तुम्हारे बीच में भी है व वो लड़का नहीं मिलने वाला है हमें एडविन मोजस की मदद लेनी पड़े की भाई कि कोई उसका दुश्मन होता उसे उठा कर नहीं ले जाता खत्म कर दिया होता अब अपने डीजीपी को बोल दो कि उसे भूली जाए मुझे इसके लिए किसी की मदद नहीं चाहिए मैं अपने भाई को बचा सकता हूं जिसे हम बहुत प्यार करते हैं उसे उठा लें तो आर्या शेट्टी अशे यह कामका नहीं है हम्हा रड़्यक्त अव क्योंच? 124 रूपी आर्या शेट्टी इस कपूर के डिप्ब का? इतना मेंगा काी के लिए इसकर चाहिए उड़ जाएगा हम्हे सुर्य है पुटले के माफिक खड़े हैं डादी कैसे कैसे बॉडिगार्ट जग दिये हैं आपने इडियेट्स मॉल में वाचेस चुड़ा के मेरा नाम खराब कर दिया यह किसका फोन है यह फोन तो मेरा नहीं है हलो मैं साब डिसुजा बोल रहा हूं मैं फोन कर रहा हूं शेट्टी साब फोन नहीं उठा रहे हैं अगर आप उनके पास है तो उनसे बात करा दो ना प्लीज डादी डिसुजा हीर हलो सर प्रॉलम ज़्यादा बढ़िये इसलिए आपको फोन करना पड़ा आर्या मैडम को मुझे लगता है किसे सेफ जगे पे छुपाना पड़ेगा पता चला है कि वो लोग फिल्डिंग कर रहा है डिसुजा तु अभी मेरे पास आजा और अपने लोगों को लाना ओके सर क्या हुआ रड़ी कुछ नहीं बेटी तुम्हें कहीं जाना है तैयार हो जाओ हेलो सर हेलो मैंडम तुम्हें डोंट वरी मैंने आपके बैग में फोन डाला था डिसुजा के कहने पर आप लाओ डिसुजा कार को तुह ही ड्राइब करेगा ओके सर मुझे और किसी पर भारुसा नहीं है जीप में तुम्हारे साथ एक ही आदमी होना चाहिए सिधा एरपोर्ट जाओ मैंने सब कुछ एरेंज कर दिया है एरपोर्ट पहुंचते ही फोन करना जाओ डाड़ी ओके बेटा य आरिया शेटी का फोन अरे डिसुजा गाड़ी वापस घर पे लो मेरा फोन नहीं दिख रहा है पोन तो शेटी सापने निकाल लिया मैम साब वो लोग ट्रैकर सकते हैं ना ओ अरे शेटी तुझे कब का बोला थे कि फोन आफ कर आफ कर आफ कर आफ कर मत्तु भाई इसे भी बांद के रखो मैं जब तक नहीं बोलूँगा छोड़ना नहीं तो शेटी का बिटी कहा बाहर परिकर और गनी उसके साथ पर है अब शेटी हमारे रस्ते पर आ जाएगा तुमने जैसे काम मैंने कर दिया ना अब मेरे बिटी को छोड़ दो अपने जैसा समझ के रखे लाए क्या कब की घर पहुंच गई है भाल ममै मेरा बच्चा हम eco हुआ अब मेरा सिंगापूर जाने का कोई नहीं टीव अब मेरा फ्रेंड्स के साथ ट्रेंड में बस में ऑटो में घुमने का दिल कर रहा है यह फ्रेंड बोले तो बाई फ्रेंद ना बई और बवर्फ्रेंड ना बएफ्रेंड की हालो मिम साब हाँ मैं खान येस दिसुजा की जगह पे शेटी साब ने मुझे रखा है ओ थेंक यू बैठ लिए ओके हालो शेटी साब अवे इसकी तो जड़ा समान के कोई अमरे पीछा कर रहा है मैंडवा आप डरिये मर वो रेसिंग करना चाहते है हुआ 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 जञ हुआ हुआ हो जादा है कर फ्ररिक करना के दो शज करना UP 20 कि तो ही दो बादा हुआ है ही अवाँ र्रर मेहा हुआ हुआ है था प्रगलो भू semesterina जZY प्र्ग जो बोलाभ जह ठाईए है कर दे झाल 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 येस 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 ब्रू येस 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 बिग ब्रू मुझे अभी डाड़ी से बात करनी है अल्ला येस येस ये जल्दी कुछ करना तव अभे दो मेले टूप में कुछ करने की कोशिश कर रहाउं हां लगा शटी साब शटी साब में साब बात करना चाहती है है हेलो डाड़ी इनका बिग ब्रो थो ना सुपर्ब है एक पजेरों में इतने सारे लोग मुझे किटनाप करने आये थे बट ही फेस दें ऑल अलोन डाड़ी अब मैं सिंगापूर नहीं जाओंगी मैंने इन लोग जाने के लिए यह सब लोग तयार हो गए है प्लीज डाड़ी प्लीज ओके बेटा यह लोग सब सभाल लेंगे युल बी सेफ डरने की कोई बात नहीं है थैंक यू डाड़ी लव यू लव यू टू क्या बात है अब मैं सिंगरपर नहीं जाओंगी जहां मेरा दिल करें व थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच एक्स्क्यूस में साथ येस ब्लड़ी चीट शटी साब मुझ बन रख अपना मेरी बेटी को इनके हाथों में सौप देने के बाद तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मुझे दिखाने की इन लोगों ने मेरे बेटी को किट्ने अप कर लिया था अब आप ही बताओ मैं क्या करता ये भी उनके साथ है आखिर कौन है ये साब मैं सब कबंदा हूं इसलिए मीडियेटर बना कर आपके पास भेजा है अब एडियेट मुझे तुझ जैसे मीडियेटर की जरूद नहीं इसलिए भी बिखारी मुझे अपनी बेटी को कैसे बचाना है यह मैं अच्छी तरसे जामता हूँ मुझे मत सिखाव नहीं सब नेवर डोंट अंडरिस्टीमेट हिम हाँ और यह उसनी ये भेजा है कि साब को दिखाने के लिए है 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 हाइध डादी मैं तक नहीं पाया थांक्यू लादी आपकी वज़से मैं अपनी फेवरेट जगह घूम रही हूं थैंक्यू सो मच कितना अच्छा है ना इस ब्यूटिफुल च्छाने लगा दिल पे ऐसा कोई मैं रहने लगी उन खोई खोई दिल नेल कहा क्या कुछ तो सुन लो दिल में मेरे क्या कुछ तो बुझो ना जुक है दिल मेरा ना है कोई गम चाहू मिल जाए अब कोई कर दे करम दिल को दिल से मिलना ही है देखो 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो सत रंगी सपनों में खो रहा दिल बाते हैं तेरी पर मैं हूँ शाम्य इन नैनों के इशारे कुछ तो समझो ये जोका उठा है कैसा हौले हौले खुश भु हवाओं में बह चली है आओ आओ जी जुमते इसमें खो जाओ आओ हो रही हूँ मैं क्यूँ खुदला पता देखो देखो कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो बादल में तारों का जूला बनाओं तुम उसमें आके जूलना मेरी सांसे सांसम तेरी योग रही है प्रेम की माला मेरी पहनना जागे हैं सपने आखों में मेरी सुखी नदी मैं जैसे जहर ना गिरे दिल मेरा जोरों से कह रहा तुभी सुखी देखो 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो देखो देखो कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो लाला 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 बाला लाला लालाMoश पर्षाषिक दो इसदेश्य को बीटी को देख सेफ है और इसकी हालत आए है हम चलिए शिट्टी साहब आपको लेने के लिए आये हैं कर दो तो आपको लेने के लिए चाहब आपको लेने के लिए आये हैं मैया कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अलो परीकर सेफ से पहुंच गया ना अल सेफ सची भाई मानू को लेगर के हॉस्पिटल गए वेलकम वोक्य भाई बाई हुआ हाई हाई अ इस एक्रशण बहले दो कि अधित है अ अ अ राजनी, उठामा, लेठी रावा उठामा की जरुवत नहीं, स्वई राव हमें थोड़ी देर एने आकेले चोड़ देना चाहिए शेटी की बेटी यहां क्या करने आ रही है यार यह भुके लेकर के यहां क्या करने आई पता नहीं इसको कोई काम है यहां क्या काम है बोल रही थी रजनी से मिलना चाहती है अब रजनीर से क्या काम पढ़ गए उसको अब सच्ची भाई को इसका नाम याद तो है नाम क्या याद देलारी आरे आरीया शिट्टी उनके करीब रहना चाहती है औरे तु इन सब में क्यों कूद रहे मैं काम कूदा नो तो आर्या शिट्टी अरे मेरे साथ नहीं सच्ची साथ करा खाए के साथ है हेलो यह अर्य शटिं कि अख्रेंड ध्रेंड और ह अर्य शेटिंहा की अख्रेंड है अन्य वह कि अख्रेंड अर्य शेटि रजोफिए झाढ चया दिया हो हाइज म्लुक। आव, आरिया शेट्टी आरिया शेट्टी कर दोता है हलो हाई मैं आरिया शेट्टी हुँ याड़ी की तरफ से माफ्य मांगने आई हुँ माफ्य मांगने आई है या तू या तेरे बापनी यह देखने के लिए बेजा है यह आउ लोग जिन्द है यह मर गए मेरे इस भाई की वज़े से तु जिन्दा खड़ी है वरना यही इसके बगल में तु पड़ी होती तेरे बाप के कहने पर उन गुंदों ने हम दोनों की यह हालत कर दिये तेरी भी यही हालत होनी चाहिए इम्मत कैसे होई तेरी यहां आने की रो जितना रोना है रो जिजो तेरे आस्वे ना यह तरी बाप चे पुरे कर्मों की सजा है तुम लोगों गैसे नहीं छोड़ूँगा मेरे हाथ हो मरोगे इना यह एक हॉस्पिटल है बहेर वियोसर्फ इम्सोरी सर शेटी की बेटी को अगवा करने वाला आद्मी माय हूं आप मुझे पकड़ दीजे अब मुझे किसे पकड़ना है यह तु मुझे सिखाएगा चला हाद यहां से वेदार्ता इन्हे का स्टड़ी में लेने के लिए शेटी ने तुमसे कोई शिकायत की है क्या नो सर फिर इतनी गर्मी किसलिए है सर वो आप भी जानते हैं इन सब के पीछे रग माफिया का हाथ है इन तीनों लोगों का एड्मिन मोजिस के साथ कनेक्शन है बस इतना ही नहीं सर आपके सनी लॉक अपरादर मनु भी इनके धंदे में इन्वाल्वड है इसी वज़ा से शेटी ने मनु को अगवा किया उसके जरीए वो एड्मिन मोजिस तक पहुँचना चाहता है एड्मिन मोजिस को पकड़ने का काम हमारा है शेटी का तो नहीं है न इन लोगों के खिलाफ किसे ने कंप्लिन नहीं की इसलिए जबानत दे रहा हूँ अब लुग चलिए आईए लुग जा शेटी और उसकी बेटी को अगर कुछ हुआ भी न तो कभी बाहर की दुनिया नहीं देख पाएगा डूंट माइंड इट पता है बाहर की दुनिया से ज़्यादा मैं अंदर की दुनिया जी कराया हूँ इसलिए डराने की कोशिश मत करना इससे स्कूल के बच्चे डरते होंगे सर डूंट माइंड इट मुझे सिर्फ रजनी से मिलना है वो तुमसे नहीं मिलेगी मनु तुम जाओ उससे मिले बेकार में नहीं जाओंगा मनु अभी तक जो हुआ सो हुआ मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वज़े से उससे अपकोई प्रावलो हूँ डाड़ी जाओ रहा से डाड़ी जाओ रहा से डाड़ी जाओ इज फोटे पून है डड़ी उठ से दित अग ने है मेरे मुबाईल से वेडानता को फोन लगाँ यहाँ अ कुछके फोन शिज़ो इडाँ हेलो, हेलो, अर्या बोल रहे हो, अब हमला हुआ है किसीने डैडी को शूट कर दिया है हमने अपने आपको एक अमने में बंद कर लिया है प्लीज सची, प्लीज गब फास्ट पहले रोना बंद करो और चुप चाप किसी सेफ जगे पर चली जाओ और उसके बाद पावर आप कर देना परिकर, शेटी के घर पे किसीने हमला कर दिया है, मुझे लगता है मनु भी हमला करने वालों के साथ ही है, हमें चल कि उसे रोकना होगा मनु ने शेटी के घर पे जाकर हमला कर दिया है, यह शेटी आपन का पीछा नहीं छोड़ने वाला है यहाँ बेठी डदी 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 यहल did यहल जक रखवाएश अअबसे कहा है हुआ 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 सची लाइट जला दो इनको ले जाना होगा पुलिस की आने के पहले तु आ गया सबोत मिटा के हिरो बनने का बहुत फितुर चड़ा है तुझे यह यह आप क्या कह रहे है यू शड़ाब इडियट मैं तो कान के नीचे दूगा किसलिए कान के रीचे दोगे पुलीस का काम होता है हमारी सेफटी का पर पुलीस ने तो फोन ही ने उठाया डाडी ने बुला उनके मुबल में विदानता का नंबर है उसे फोन लगाओ आपका फोन स्विश्ट ओफ था सुरी आरेया आज मेरे फोन की बैटरी ओफ होगे थी ओके अच्छा सुनिया अप लोग स्टेशन में जितने लोग भी ड्यूटी पर हैं कल सभी लोगों को बोलो कि मुझ से आकर मिले यहाँ आट्स माय ओडर गॉर्ट साची थैंक्यू थैंक्यू सो मच्छ तुम लोगों के साथ कौन को राये था हम अकेले थे सर कोई भी एक दूसरे को नहीं जानता जितने लोगों को बुलाया गया सब लोग अलग-अलग स्टेट से आए हैं जोड़ मत बोल परिकर छोड़ दो से इसे कुछ मत करना तो इसे पुलिस को दे देते नहीं क्यूंकि आसा लगेगा कि मनु भी इन लोगों के साथ मिला हुआ है पुलिस वाले तंकरेंगा हाँ वो मनु के उपर शक कर रहा था रात को ही यहां आधम का मनु को देखने के लिए देख लिया कि मनु अंदर सोया हुआ था उसे भरोसा तो नहीं हो रहा था लेकिन देखके चला गया कि hash हलो हलो सची मुझे इंपोर्टेंट बात करने ती फोस्पिट असत्य हो कि आभी मैं होस्पिटल में इन्तिजार करूंगी होस्पिटल किसलिए आना है फोन पर बता दो एक फोन पे नहीं बताऊंगी सामने ही बताऊंगी हाँ फोर ओक्लोग हॉस्पिटल के कैंटी में मिलते हैं ओके शाप फोर ओक्लोग आना बाई है कि अर्या शेटी सच्छी भाई के साथ जू रिष्टानि भार ही है उसे कैते स्टौक अब कूरे निहीं चलाया मतलब यही प्यार यह स्टॉक अप सेंट्रम तब होता है जब होस्टेज को अपने किड्नैपर से प्यार हो जाता है मुझे तो लगता वो बदल चुकी है बदल चुकी है ना ओके बसकर यार सची भाई इसे काटना होगा मतलब गुरुप से काटना होगा अरे काटना है या जोडना यह ओमर में लड़की नहीं मिली इसका मतलब समझता है तो अज जो अर्या शिट्टी आरी है ना प्यार की बात करने के लिए इस कुरसी पे बैठेगी और आखों में देखते हुए अपने दिल की बात आपको बताएगी तब आपको भी उसकी आखों में देखे बोल्ला है आई लव यू मुझसे यह सब नहीं होने वाला हुँ गुंचु कहीं करेक्ट है सची भाई एक तुम सही जा रहे हैं ओ मतलब कोई फाइदा नहीं है है सची भाई वो लड़की यह रही है कि अग्या पर अग्या पर व्याइद शुना आ रहे शेटी यहीं आकर वैठेगी संभाल लेना सची उसके आखों में देखके बोलना गुझसे नहीं हो का पताया नहीं अग्या पर कोशिश तो करके देखो तेरी की लगता है कुछ नहीं होने वाला तुम भी ररते हो क्या है उन लोगों ने तो बोला था यहां कर बठोगी कौन में नहीं मैं वहां क्यों बैट गय है हां मुझे ऐसे लड़कियों से बात करने की आदत नहीं है और वैसे भी मैंने तुम्हें आगवा किया था ताकि अपने छोटे भाई को बचा सको इसके बाद अगर तुम्हें कुछ हुआ तो इसका इलजाम मनू पर ही लगेगा सिर्फ इसलिए मैं तुम्हें बचाने आया मैं भी तुमसे मनू के बारे में कुछ बात करने आई है विदानता भी आद सुबह मुझसे मिलने आया था मनू के बारे में पूछ रहा था उसे लगता है हमला करने वालों में मनू का हाथ हो सकता है यह सच है लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं बताया लेकिन विदानता को मुझे पर शक हो चुका है. मनु का ये फोन, मुझे मेरे घर पर ही मिला. मैं जानती हूँ सच्ची अपने भाई से बहुत प्यार करता है. और इसलिए मैं ये फोन विदानता के हाथ में नहीं दे पाई. बाई. क्या हूँ सच्ची भाई? भाईया, मैं तुम वाश्रूम के अंदर था. आप कब मैं पता ही नहीं चला? सुबह सुबह मैं सब के सामने तुम से पूछना नहीं चाह रहा था. रात को तुम कहां गए थे? तुम कमरे में तो नहीं थे. मैंने खुद जा कर दिखा था. पुलिस जब तुम्हें ढूंडते हुए आई, उसके पहले तुम आ गए थे. रात को कहां गए थे, बताओ. उससे पहले मुझे आप से एक सवाल पूछना है. आप उस शेटी की बेटी को बचाने में दिल्चस्पी कूँ ले रहें. आखिर बात क्या है? उसे नहीं. तुम्हें बचाने के लिए वहां गया था. क्या मुझे? आपके कहने का मतलब हैं इन सब की वज़ा मैं हूँ. तुम्हारा ये फोन मुझे उसके घर पे मिला. क्या थे हुआ? क्या है? धुम्हे? हलो सची होस्पिटल में हमारी सुरक्षा के लिए लगे हुए फुलिस वाले दिख नहीं रहें डॉक्टर नर्स सबके सब गायब है लगता है कोई जान मुझ कहीं सब कर रहा है रुको मैं अभी आता हूं क्या वह भाई हां है है सच्छी भाई है उठाओ बोले सच्छी भाई कहा हो तुम लोग होस्पिटल में कुछ प्राब्लम हो गई जल्दी पहुँच ना होगा मनु वह यहीं पर है मनु तो घर पर ही है तो वहां पुलिस संभाल लेगी हम लोग जाकर क्या करेंगे तुम क्या होगे भाईया शर्टी की बेटी को बचाने के लिए मैं आपको जाने नहीं दूगा तेखो अगर उसे कुछ भी हो गया तो पुलिस सारा इल्जाम तुम्हारे सर पर डाल देगी चलो टो जिन लोगों की वज़ा से हम दोनों हॉस्पिटल में पहुंच गया आप उन्ह आपको जाने नहीं दूगा आपके बहुत कर रहे हैं तुम भूल रहे हो कि इसी ने तुम्हें छोड़वाया है लगता है मुझसे बहुत बड़ी गल्ती हो गई इन्हें जेल में सर ने देना चाहिए था वही इनकी असली जगाह है कर भाईया सॉरी विश्णू जब तक मैं वापस ना हूं यह घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए ओके गाईस लिसन कैरफुली यू गाईस हाव तो मेक इट रीली फास्ट मुझे कोई गल्ती ने चाहिए गाईस कहाँ हो तुम लोग जल्दी आओ हलो कहाँ हम पहुँच चुके खुछ लोग आईसियो के सामने है जल्दी आओ अबॉट दो मिशन निकलो यहांसे जल्दी वो लोग हमें पकड़ ले उससे पहले निकल जाओ यहांसे क्विक वोल्यों पुस्टर्ट चारे झाल झाल कोई प्रॉब्लम है क्या डॉक्टर आपका नाम क्या है पवन डॉक्टर पवन कुमार क्या डॉक्टर साब ड्यूटी के टाइम पर यहां सो रहे हो अपना नाम बदल लो स्लीपोलोजेस्ट हेलो सजी जल्दी से यहां आ सकते हो गया इस डॉक्टर को कहीं जाने मत देना कोई भाना करें छोड़ना मत लिसन गाइज लिसन मैं तो अब टॉटी रूम में कोई नहीं है और इंटर कॉम डिसकनेक्टेड है क्या करों समझ में नहीं आ रहा है कर दो कि देखिये मेरी बात सुनिये मैं कल रात से काम कर रहा हूं वेरी टायर्ड इसलिए मेरी आख लगी आम सौरी हम भी तो वही कह रहे है चुप-चुप सोचाओ वाई को आने दो बगवान के लिए रिपोर्ट मक करना वरना मेरी नौकली चली जाएगी प्लीजा रिक्वेस्ट्ट्ट्ट्ट्र वस्द प्रप्रप्लम सर्डी में ड्यूटि पर सो गया था उस पक्सिने शट्टी सबको आईसीउ में आकर मारने की कोशिश की थी और ये लोग मुझे और तुम तीनो, चलो मेरे साथ तीनो, परकाई के लिए हाँ, चल शेटी पे जब जब हमला होता है वहाँ तु और तेरे ये क्रिमिनल फ्रेंड्स कैसे पहुंच आते हैं तुम लोगों को पहले कैसे पता चल जाते हैं सर, इनको यहाँ मैंने बुलाया है ड्यूटी पर लगे इतने सारे पुलिस वाले कहाँ चले गए थे कौन-कौन था उस समय ड्यूटी पर कहाँ चले गए थे वी आईपी की ड्यूटी में आदनी कम पढ़ गए थे इसलिए वहाँ बेजना पड़ा हमें लगा यहाँ क्या हो सकता है इडियूट फूल्स यहाँ कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाती तो तो फिर क्या जवाब देते सुरी सार शार अगर यह हरकत दोबारा की तो ड्यूटी से सस्पेंड कर दूगा कि अएए तो ओस्ट में क्या किया कौन वह डॉक्तर है सच्ची पॉला था छोड़ना मत हमने तो गया लेकिन वह बेताल चोड़ा के लेके गया बेताल नहीं वह रिदान्ता हुस बेदान्ता ने डॉक्टर पे विश्वास कर लिया वह डॉक्ट्टर हो इसक्यूप्य ये दॉक्टर पवन कुमार अभी डूटी पर है क्या? नहीं, डॉक्टर पवन कुमार डे डूटी पर नहीं, नाइट डूटी पर है डॉक्टर का सर्विस रिकॉर्ड दिखा सकती है? यह तो हॉस्पिटल रूल्स के खिलाफ है सर अझा वेदत आईपीयस, वेदान्त आईपीयस क्राइम एंड नार्कोटिक सेल के स्पेशल ओफिसर है जब डिखाओ डिखाओ, कॉंस्टिबल्स पेशल आइच अग्या श्ताइट अग्यां कॉंस्टिबल्स कम फर्स्ट वॉम लग कॉंस्टिबल्स बाईया, बाईया, हाँ, चल माफिय मांग इंसे, बाईया, बाईया, मैं बाईया, मेरे मों से पता नहीं क्या क्या निकल गया है, बाईया, मरने से पहले माने रोते हुए हम दोनों को आपके बारे में बोला था, कि याद रखना बच्चों, जब भी भाईया जेल से चूटके आएंगे, तो उन्हें किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना होने पाया, और इसलिए, इसने आपको बाहर निकलने के लिए अपनी इड़ी चूटी का जोर लगा दिया, लेकिन आज आपका दिल दुखाई दिया, उस दिन रात को मैं रजनी से मिलने उसके घर गया था, उसके घर वाले मुझे उससे मिलने नहीं देते, इसलिए किसी को बिना बताया रात को मिलने जाता हूँ, लेकिन शेटी और उसकी बेटी को मारने में में मेरा कोई हाथ नहीं है, हम जिस लड़की से प्यार करते हैं, उससे आधी रात को मिलने जाना ठीक नहीं, सब को बता कर तुम दिन में उससे मिलने जाओ, पपू दरवाजा खोलो, रजनी तुम्हारा मुह नहीं देखना चाहती, तुम्हें बताया था ना, कौन है बेटी, मैं सोड़ा साल की उमर में दुलोगों को मार कर जेल की सजा काट चुका हूँ, दो बार उमर कैद हो चुकी है, इससे जदा जानना चाहेंगे, जाओ, आओ, मुझे होस्पिटल में एक आदमी ने धमकी दी थी कि आज के बाद मनु के साथ तुम्हारे लड़की दिखनी ने चाहिए इसलिए मैं जल्दी से डिश्चार्ज करके ले आया बाद में वो आदमी हमारे घर भी आय था बोला अगर मनु यहां आया तो वो रजनी के साथ सार कि मेरा फोन उसके घर कैसे पहुंचा मैं आप समझ गया यह देखिए उस दिन रजनी के फोन से पप्पो मेरा वीडियो बना रहा था कि यह देखिए तो गई थी क्या है तो गई तो गई थी क्या है जेल से चूटने के बाद आज पहली बार अच्छा काम किया है मनु से सब नाराज थे ना आज मैने सब को अच्छी तरह समझा दिया मनु का फोन शिटी के घर कैसे पहुचा अब मैं समझ गया ओ रजनी और मनु तो खुश है ना क्या लग रहा है कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना वो लोग इदर बाहरी है सब बहुत खुश लग रहे है कि अब्रटर इका चाव निकालो ऑर चुप चाप पिच्छय बेढ़त जाओ अबे चाभी निकाल दक बोल रहा उन्हाँ जब्ड़ा ल्गाइट चुप जाव अँदर बढ़त जाओ बेढ़त जाओ रहे महां सुर कहीं के चुपचप गड़ी में बैठ जा ला गेट कॉल एचल बैठ वालतू का टाइम पास सुर कहीं के दिदी कमान अब बस आप ही कुछ कर सकती है थोड़ा कॉंसेंट्रेट कीजिए दिदी प्लीज कोविंद राज चन्नेई का रहने वाल है यह मेरे साथ जेल में ही था अभी अभी चूटा है अभी शेहर में कहां पर है इसका पता आपको लगाना होगा ढून तो लेंगे न इसको क्या इसके बाप को भी ढून के निकालेगा डून परी डॉक्टर अपने वाइफ से वीडियो कॉल में बात कर बात कर बात कर बे अरे विश्टू कौन है यह लोग बात करना बेचारी पूछ रही हम लोग कौन है जैसा बोल रहा हूं वैसा कर तब यह बचेगा वंदना देवर तुम मेरी चिंदा मत करना फोन कट करो कोई बात में है मजाक चल रहे है क्या क्या करण बता अ मैं करूंगी मैं जो बोलूंगा वो नहीं करना इंशिए मेरा बउस बोलेका वो करना अब व Chamowy संनां तो क्या यह को है रहा है कि ए Actra क्डा ने में जल्दे बता हूं हम बताता हूं लेकिन पहले चाहे कुछ भी ओजाए हाथ स्टेरिंग वील से हटना नहीं चाहिए और ये कॉल भी डिस्करेक्ट नहीं होना चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो तुम जानती हो कि तुम्हारे पती के साथ क्या हो सकता है गाड़ी खुमाओ और वापिस हॉस्पिटल जाओ ओके कि तुमाओ मैं कि तुम्हारे प्योकी को अ कि उनके। कि घर फोभ음elf गे प्यों प्यों आयात्मthat कि उर साथ मैं कि दुमाओ म्रु ऑूoriginal जो जो उतो जो जो कि प्रस्वान के जो जाओ जाओ प्यक्नलों अरुछा अरुडा अरुछा है कर दूड़ कर दो हो तर सब सुछ गरु़कर सत्तार है हम भरप फचर लो कर दो से लुट उलत लुट हम जह लुट अाग अब होस्पिटल के अंदर जाए अब हो और आइसीव पहुचने तक किसी से बात मत करना अब है आइसीव के अंदर जाने के बाद तुम सब को बाहर भेज़ दोगी अब गद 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 श्कैन रिपोट्स अब क्यामरा के सामने से हिलना मत अब जाओ और ये सेटिव पेशंट में इंजट कर दो जब तक इसकी हाट और पल्स रेट बनना हो तुम यहां से हिलोगी नहीं डॉक्टर यूल तो स्टे ओन बोर्ट बनना जिस ने तुझे भेजा वो एडविन मोजेस कहां पर है बता दे एडविन मोजेस का मैं सिर्फ नाम जानता हूं वो कौन है किदर है उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता मेरे दोस्त ने उससे मदद मांगी इसलिए मैं बाहर निकल पाया उसने मेरी मदद किये न इसलिए मैं भेजस की मदद कर रहा हूं मुझे जेल से चुड़ाने के लिए तुम लोगों ने किसी से साहता मागी दिक्या क्योंकि जब से मैं जेल से चुटाओ तब से ही ये सब कुछ चल रहा है इसलिए मैं सब कुछ पूछ रहा हूँ मुझे चुड़ाने के लिए तुम किस-किस से मिले मैं तो बहुत लोगों से मिला हूँ लेकिन कोई भी काम में नहीं आया एक दिन एक शक्स ने मुझे किसी का नंबर आके दिया उसने बोला इस नंबर पे बात कर लो काम हो जाएगा उसके बाद ही आप रिलीज हो पाए उसके बदले तुम्हें क्या करने को कहा? पुलीस हेटकॉर्टर्स के दिवार पे कुछ लिखने को कहा था हेल इस एमटी ओल्ड डेविल्स के ओपर शेक्सपेर के कोई कहावत है मैं बस इतना ही जानता हूँ मनू तुम्हारे पास उसका नंबर तो होगा? हाँ यह रहा नंबर अरे यह नंबर तो मुद्टू का है तो इसके पीछे इसका हाथ है? नई एडविन मोजस एडविन मोजस कौन है? मुद्टू बताएगा मुद्टू एडविन मोजस वाव सची वाव सची मुझे शेटी साप से मिलना है मिलने की इजाज़त चाहिए इसमें मेरी इजाज़त क्यों चाहिए जब चाहो चले आओ सची तुम कब आने वाले हो? इवनिंग में ओके इवनिंग में मिलते हैं ओके सची भाई आर्या शेटी से आज आप मिलने जाएंगे आर्या शेटी से नहीं शेटी साब से ओ बात तो ये की है ना नहीं जब करना मैं तो सेटिंग कर आ रहा था बैठिये हम आप किस लिए मुझसे मिलना चाहते थे आखिर कौन है ये एडविन मोजिस आपको मारने के लिए क्यों तुला है एडविन मोजिस और मेरे बीच की दुश्मनी मेरे एकलोते बेटे के वज़ा से शुरू हुई बेटी मेरा बेटा डॉक्टर अरुन शेटी ड्रक्स के खिलाफ लड़ाई लड़ता था इसलिए अपने आप ही वो एडविन मोजिस का दुश्मन बन गया और उसके हाथों मारा गया और उसके जाने के बाद एडविन मोजिस की तबाही मेरा लक्ष था वेदानता आई पिएस के साथ मिलकर मैंने उसे बहुत नुक्सान पहुँचाया पर वो कभी हाथ नहीं लगा लेकिन एक दिन उसका करोडो रूपियों का ड्रक्स से भरा कंटेनर मेरे हाथ लग गया मुझे मालूम था कि उसे ढूंडता हुआ एक ने एक दिन वो जरूर आएगा लेकिन जानते हो मेरे प्लान को किसने बिगाड़ा? आपके छोटे भाई ने कमिशनर ओफिस के दिवार पर उसने उनके लिए बकवास लिखी ये बात मुझे मेरे लोगों ने बताई मुझे लगा उसके पास मोजेस की इन्फॉर्मेशन है उसे उठाने से शायद मुझे कोई टिप मिल जाए इसलिए मैंने उसका किड्नैप करवा लिया मेरा प्लान था कि एडविन मोजेस से बारगेनिंग करूँगा पर आपने मेरा प्लान चौपट कर दिया उसके कहो कि वो अपने छोटे भाई को यहां से ले कर जाए मुझे मेरी बेटी वापस चाहिए बात सिर्फ लड़के को वापस करने की नहीं है साब तो फिर कुछ दिन पहले एडविन मोजेस का जो ड्रग कंटेनर तुमने चीना उसको भी वापस करो उसके कहने के बाद बिना सोचे वो कंटेनर मन्नू के साथ मुझे के बास भेजना पड़ा मुझे उनसे मिला हुआ था सिर्फ इसकी वज़े से एडविन मोजेस को फकड़ने का मेरा आखरी मौका भी मेरा हाथ से चला गया मैंने विदान्ता को सब कुछ पता दिया और उसने मुझे के ठिकाने पर रेड मारी पर बोला कि थोड़ा सा ही ड्रग्स मिला और कंटेनर उसे वहां नहीं मिला पुलिस भी कंटेनर ढूंड रही है विदान्ता अब भी आप पर शक कर रहा है समखल के रहीगा एडविन मोजेस का नाम लेकर कहता है आप और आपके दोस्त मुत्तु के साथ ये खेल खेल रहे थे और अब मेरे पास वो कंटेनर नहीं है ये बात जानने के बाद एडविन मोजेस मुझे मारना चाहता है और वो भी आपकी सहायता लेकर आपको धमकी दिया आपके उपर दबाव बनाया गया कि कैसे भी प्रेशर में आकर आप वो कंटेनर बाहर निकाले अब आपके पीछे सिर्फ एडविन मोजेस ही नहीं है विदानता भी है उन्हें टिप कौन देता है आपके साथ रहने वाले आपकी लोग उन्हें मालुम होए बिना ये काम हो ही नहीं सकता है बिस्निस में मेरे पिता जी ने एक काम की सीख दी थी आख मून कर किसी पे भरुसा मत करो बड़े से बड़े कारोबारी का अंद उसके खास आदमी के गद्दारी के कारण ही होता है दूआ करो दुश्मनों से तो आप समल सकते हो लेकिन दोस्तों के वार से भगवान ही आपको बचा सकता है अब सचिता नन को कुछ ना हो मैं अपने भगवान से प्राथना करूँगा मेरा दिल कहता है कि भगवान मेरी बात सुन लेंगे अरे सची भाई सची भाई आप यहां क्या कर रहे बाई आप उपर क्यों नहीं आए किसका फोन था कुछ नहीं वो मार्केटिंग वा लोका था ला मोजे दिखा क्या सची बाई आपको मुझ पर विश्वास नही higher विश्वास नहीं आपको मुझ पर विश्वास नहीं है चल दिखा ला आई दीखाओंगा और रानो दिखा सची बई भाई आप इतने जित्टों करें हैं हम ने आज तक कुछ चुपाया कि आपसे अप अब हुआ हाई करें चल भग करें ने पड़िधा है कि विश्णु और मनु से कहीं ज्यादा मैंने तुम लोगों पर वरोसा किया और तुम लोगों ने एडविन मोजिस के साथ मिलकर पीछे से वार किया सच्छी भाई मैंने इनके पैर पकड़े थे कि प्लीज ऐसा मत करो सच्छी भाई को पता चलेगा तो क्या सूचेंगे तब यह दोनों बोलने लगे कि थोड़े पैसे मिल जाएंगे तो हम सच्छी भाई को समझा लेंगे अब पीछी से वार किया सुनके दिल को चैन मिल गया क्या अब समझा लो पहले हमें इसके बार में कुछ नहीं पता था सच्छी भाई आर्या शेट्टी को छुड़ाने से केंटेनर कहीं और चुपा दिया इस बीच जब उनकी डील हो रही थी तब वो एडविन मॉजिस के पास पहुंच नहीं पाया और मुद्टू को पुलिस ने गोली मार दी उसके बाद केंटेनर के लिए एडविन मॉजिस हमारा पीछा कर रहा है अब उसी कंटेनर के लिए वो बार-बार हमें फोन कर रहा है जब मुद्टू जिंदा था भाई एडविन मॉजिस के साथ तब भी हमारा कोई रिष्टा नहीं था अब तो मुद्टू भी मर गया यह सच बोल रहा है सची भाई मुद्टू के मरने के बाद वो हमें लगाता में आ जाओगे लेकिन हमने आपके बात नहीं समझी आज उसी के सजा मिल रही है सची भाई आप जाईए यह गलती हमने किये सजा भी हमें ही मिलेगी उस दिन मनु को लाने के लिए हम लोगों ने एक लॉरी मागाई थी उसी दिन मुझे शक हो गया था इसी लिए मैंने मुद्टू का पीछा किया और उस लॉरी की तलाश ही ली उस लॉरी में करोणों की कीमत के ड्रक्स थे मेरा शक सही निकला मुझे लगा ये मामला एडविन मोजेज और शेटी के बीच काई होगा तब तक मेरा शक तुम लोगों पर नहीं था कुछ भी हो मैं जानता था एक नेक दिन एडविन मोजेज इसके लिए बाहर निकले गाई और इसलिए मैंने मुझे की लौरी को दूसरी लौरी से बदल दिया एडविन मोजेज ने इस फोन पर दुबारा फोन किया था उसे पता है कि कंटेनर मेरे पास है मुझे ने जितना पैसा मागा था उतने पैसे लेकर मैंने उसे यहाँ बुलाया है वो जरूर आएगा लेकिन पैसे क्यूं मांगे अगर पैसे नहीं मांगे तो उसे हम पर शक हो जाएगा वो इसे ट्रैप समझ कर कभी नहीं आएगा अजो अजो झाह एए, खाटाविसे रखाविसे रखाविसे वो, बुवब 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 प्राविसे प्राविसे बुवब ऑफ अग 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 घुब अग चौटना मतिसको अग कर खो हुआ हा भुख हम आपनें पड़ा बड़ुब का अषक अखरा कि अमाने हमेरे लग में अखरा बड़ा है रौत रंट झाही यह एर कर दो ऑपस YEAH! अ.. प्रड़ कर दो रपस पेखाई ज फ़र मेड़ तरOOOO कर दो कर दो दो! कर दो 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 कर कि सुछूचल कि और भीकर आप देड़ और की करे इतुम कि एाफ में। चुछूफंधी भीकर इता आई प्रह्फंधी अबस्ट नहीं कि अप। धुछूचल इत्लिकर अबस्ट Kणि पीज हैं । झाल टाल टू तू प्रेंदों कि अंध्ट कि अंध। अगर इन्हें अरेस्ट करके कोर्ट में पहुचाता तो भी कोई सजा नहीं मिलती पैसे और पावर से वकील बाहर निकाल लेता और दुबारा यही धंदा करते अरेस्ट के इस बाहर आसे तो नहीं थाक्राइब करते हैं एक्रिमिनल्स को सपट पर मारना तास्माइ पलीसी सच्छिभाई नहीं भागो प्रिल्डी रंडिए अग्ट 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 करें खान! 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 उटने! खान! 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 माफ कर दो! बहुत बड़ी गलती हो गई! परिकर! सच भाई! देर हो गई! अब कुछ नहीं हो सकता! सजा मिली है हमें! भाई का साथ देना! दोस्त? दोस्त? खान! प्रेश व्रेश बहुत थाव बहुत कर दोस्त? अवतू और हो भाई यह... अवत। यह... अवत। आप आप तुझे लगा तुझे कोई कभी पहचान नहीं पाएगा अपने एहंकार में तुने उस ड्रग डीलर को मार कर अपना एक सामराज्य खड़ा किया एडविन मोजिस का जूटा नाम इस्तेमाल किया ये तेरा सिर्फ अकेले का सामराज्य है अब इस खेल में तुझे खुद फंसने वाला है तुने शेटी को मारने की तीन बार कोशिश की सारे ड्रग माफियस को अकेले मार देने वाला वेदानता है पियस एक एडविन मोजिस को कैसे नहीं मार पा रहा है इस बात ने मुझे तुझ पर शक करने के लिए मजबूर किया फिर बड़ी चालाकी से तुने इसे हॉस्पिटल से बच निकलने दिया और तब मुझे यकीन हो गया मेरे रिष्टदारों का इस्तिमाल करके तुने मुझे अपने रास्ते पर लाने की नाकाम कोशिश की तेरी मौत को तुने खुद बुलाया है वेदानता मेरे परिवार ने जितनी भी तकलीफें उठाई है उससे ज़्यादा तकलीफें मैं तुझे पहुचाऊंगा याद रखना बाहर ड्रक से भरा कंटेनर तुझे चाहिए न उसी के लिए तो आया है करोडों की कीमत की तेरी वो दौलत तेरे सामने ही आज जलके खाग हो जाएगी और तो अपनी आँखों से देखेगा राए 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 शाके मैब शाके मैब सब्सक्राइब तेरी ही स्टाइल है ना क्रेमिनल को स्पार्ट में मारने की यह अच्छी पॉरसी है लेकिन यह मेरी पॉरसी नहीं है जो मेरे लोगों को मारता है उसे मैं अपने हाथों से मारता हूँ सर शचीता नन का कॉल है सर आपने जो काम बोला था वो हो गया लेकिन सर एडविन मोजस को हम जिन्दा नहीं पकड़ पाए वेदानता आएपियस के हातों आज वो मारा गया भले ही वो मारा गया पर हमारे लिए अच्छी खबर है लेकिन एक और बुरी खबर है सर एडविन मोजस की गोली से वेदानता सर भी मारे गया ओस्वसेड जाएट जाएट के रखा है वाई मेरे तूने हम सब को कोने है कोने है सर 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 कारश में चोर जाएट अगरे यहां तेरी से अवाज आ जले चलिए वर लो हम इस देखित को तुट्पने जो संग्व तेरी दिखि भाईया अटो होगा लुए करो जो पूरे करो बहुत हुआ यह चिख्थि काना अटा धूरे वापस यह यह क्या बढ़ा करो इस खटारे के भीच आप अपनी राज में उबरबाद करो उसे मैंने इसको बना दिया है लाइट भी डिप बार रही है